हाय स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में BEE Basic electrical engineering के 20 multi choice question को कराया जाएगा। इसके पार्ट फर्स्ट में 20 क्वेश्चन मैंने आप लोगों को सॉल्व करवा दिया था। अब वही आगे से स्टार्ट करेंगे। इक्कीसवां सवाल है, एक कूलाम आवेश आवेश के बराबर होता है, किसके बराबर होता है? तो चलिए इसका सॉल्व करते हैं। इसको पहले कितना निकल के आता है, तो डायरेक्ट फार्मूला होता है एन बराबर क्यू अपान ई। तो यहाँ पर क्यू दिया है बेटा वन कूलाम, तो वैल्यू रखो वन, और ई बराबर होता है एक इलेक्ट्रॉन पर चार्ज होता है वन पॉइंट सिक्स गुणे टेन के पावर माइनस उन्नीस कूलाम, ठीक है। तो यहाँ पर अगर इसको भाग दोगे वन में, वन पॉइंट सिक्स से भाग दोगे तो आ जाएगा zero point six two five गुणे, इसको ऊपर ले जाओगे तो टेन के पावर माइनस में उन्नीस है तो प्लस का उन्नीस हो जाएगा। ओके, जब ये दशमलव इधर खिसकाओगे तो ये घट जाएगा, तो सिक्स पॉइंट टू फाइव गुणे टेन के पावर अठारह, अठारह आ जाएगा। ओके गाइस, तो आप यहाँ पर ऐसा कोई ऑप्शन में है नहीं, तो ऑप्शन नंबर कुछ इस प्रकार का हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला सॉल्व करते हैं। ताप में वृद्धि के साथ शुद्ध धातुओं का प्रतिरोध बढ़ता है, घटता है, पहले बढ़ता है फिर घटता है, स्थिर रहता है। तो ऑप्शन नंबर आपका पहला वाला ए सही हो जाएगा, क्योंकि जो आपका शुद्ध धातुएं होते हैं उनका जो टेम्परेचर कोफिशिएंट होता है वो पॉजिटिव होता है, तो धातुएं टेम्परेचर बढ़ाने से उनका प्रतिरोध बढ़ेगा और घटाने से घटेगा। Okay guys, next question solve करते हैं। ताप में वृद्धि के साथ अर्धचालकों का प्रतिरोध बढ़ता है, घटता है, पहले बढ़ता है फिर घटता है, स्थिर रहता है। तो जो अर्ध जो अर्धचालक होते हैं, सेमीकंडक्टर होते हैं, उनका जो टेम्परेचर कोफिशिएंट होता है वो नेगेटिव होता है, ठीक है, नेगेटिव होता है। तो नेगेटिव होता है तो जब टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो इसका रेजिस्टेंस क्या होगा, लो हो जाएगा, ठीक है, घट जाएगा। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला सॉल्व करते हैं। चालक का वह गुण जिसके कारण वह धारा प्रवाहित करता है क्या कहलाता है? रेजिस्टेंस, रिलक्टेंस, कंडक्टेंस। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका सी सही हो जाएगा। रेजिस्टेंस जानते ही है जो धारा का विरोध करता है, ठीक है, इलेक्ट्रिक सर्किट में। रिलक्टेंस क्या होता है, जिस प्रकार हमने पढ़ा रेजिस्टेंस इलेक्ट्रिक सर्किट में धारा का विरोध करता है, उसी प्रकार से मैग्नेटिक सर्किट में जो रिलक्टेंस होता है वो फ्लक्स का विरोध करता है, मतलब बहने नहीं देता फ्लक्स को। ओके गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। चालक का प्रतिरोध विद्युत क्रमानुपाती होता है लंबाई के, क्रॉस सेक्शन एरिया के, तापमान प्रतिरोधकता। तो चालक का जो प्रतिरोध होता है, ठीक है, उसका फार्मूला होता है आपका आर बराबर रो एल अपान ए, ठीक है। तो जो एरिया होता है उसके विद्युत क्रमानुपाती होता है, यहाँ पर फार्मूला देख सकते हैं, रजिस्टिविटी के समानुपाती लंबाई के समानुपाती होता है। ओके गाइस, तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर भी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला सॉल्व करते हैं। शुद्ध धातुओं में सामान्यता होता है हाई चालकता, कम तापमान गुणांक, ऑप्शन नंबर बी है। उच्च चालकता बड़े तापमान गुणांक, कम चालकता शून्य ताप गुणांक, कम चालकता उच्च ताप गुणांक। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर बी सही हो जाएगा, हाई, ठीक है, उच्च चालकता और बड़े ताप गुणांक। नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। एक इंसुलेटर के प्रतिरोध का तापमान गुणांक होता है। तो इंसुलेटर क्या है आपका, ठीक है, अचालक है। तो ऑप्शन नंबर के अकॉर्डिंग देखते हैं। तो ऑप्शन नंबर पहला पढ़ते हैं, सकारात्मक तापमान से स्वतंत्र। हम जैसे जाते हैं जो इंसुलेटर होता है उसका ताप गुणांक क्या होता है, पॉजिटिव नहीं होता, नेगेटिव होता है। तो ये वाला आपका कैंसिल हो गया। तो बी वाला देखते हैं, नकारात्मक और तापमान से स्वतंत्र। हाँ, नकारात्मक तो होता है बट तापमान से स्वतंत्र नहीं होता है, टेम्परेचर पर डिपेंड करता है। ऑप्शन नंबर सी है नकारात्मक ताप पर निर्भर करता है। तो ऑप्शन नंबर आपका सी सही हो जाएगा, सकारात्मक तो होता ही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। किसी चालक का विशिष्ट विशिष्ट प्रतिरोध किस पर निर्भर करता है? Dimension of the conductor, composition of conductor, material. तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर डी सही हो जाएगा। ओके गाइस, ठीक है, ए बी दोनों पर डिपेंड करता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अगला करते हैं। निम्नलिखित में से किस सामग्री में सबसे कम विशिष्ट प्रतिरोध होता है? तो जो सबसे अच्छा चालक होगा उसी का विशिष्ट प्रतिरोध सबसे कम होगा। तो यहाँ पर एल्यूमिनियम दिया है, कॉपर दिया है, चांदी, आयरन। तो सबसे अच्छा चालक कौन है? चांदी है। तो इसका रजिस्ट जो रजिस्टिविटी है, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस है, वो लो होगा सबसे। ठीक है, okay guys, next question solve करते हैं। एक बंद प्रति हाँ बंद स्विच का प्रतिरोध होता है जीरो होता है। कहने का अर्थ है कि मान लीजिए आपका ये स्विच है, ये स्विच है, इसका सिंबल है, ठीक है, ये ओपन है इस समय। अगर मान लीजिए जो सर्किट है, स्विच है, इसको क्लोज कर दिया गया, ठीक है, तो क्या होगा, रजिस्टर क्या होगा, रेजिस्टेंस क्या होगा, जीरो हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर आपका पहला सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर, अगर यहाँ पर स्विच की बात कर लें, ओपन है स्विच, ठीक है, तो तब क्या हो जाता, रेजिस्टेंस तब इन्फिनिटी हो जाता। और गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। Which of the following quantities remain the same in all part of a series circuit. तो सीरीज सर्किट में कौन सा सेम रहता है, वोल्टेज सेम रहता है कि करंट सेम रहता है? तो वोल्टेज तो सेम नहीं रहता सीरीज में, करंट सेम रहता है। तो यहाँ पर बात करें ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला सॉल्व करते हैं। किसी चालक में विद्युत धारा के प्रवाह होने पर ऊष्मा उत्पन्न होती है, प्रतिक्रिया क्षमता, प्रतिबाधा, प्रतिरोध। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका डी सही हो जाएगा, रेजिस्टेंस। जो हीट उत्पन्न होती है आई स्क्वायर आर टी, ठीक है, ओके, ये फार्मूला होता है। तो यहाँ पर रेजिस्टेंस दिया है। ओके गाइस, समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। करंट ले जाने वाले कंडक्टर पर इंसुलेशन प्रदान किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए है करंट के रिसाव को रोकने के लिए, तो ऑप्शन नंबर बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर बी पढ़ते हैं, एक झटके को रोकने के लिए, मतलब विद्युत से जो झटका है उसको रोकने के लिए, ये भी सही है, ठीक है। तो उपरोक्त दोनों सही हो जाएंगे, तो ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। स्ट्रीट लाइटिंग में बल्ब सभी जुड़े होते हैं, समांतर सीरीज, समांतर सीरीज, ठीक है, एंड टू एंड। तो ऑप्शन नंबर आपका ए सही हो जाएगा। सब पैरेलल में जोड़ते हैं और घर की जो वायरिंग करते हैं सभी हम पैरेलल में ही करते हैं, ठीक है। और गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तीन छः ओम प्रतिरोधक एक त्रिभुज से जुड़े हुए हैं, किन्हीं दो कोनों के बीच रेजिस्टेंस निकालिए, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर आपका दिया है three point, option number first दिया है three upon two ohm, option number B है six ohm, four ohm, eight upon three ohm. तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो ये मान लीजिए आपका त्रिभुज है, ठीक है, त्रिभुज बन गया। ओके, ये छः ओम का, ये भी छः ओम का, ये छः ओम का, तीन रजिस्टेंस। क्या पूछा, किन्हीं दो कोनों के बीच, तो दो कोण मान लीजिए हमें इसके इसके मध्य रजिस्टेंस निकालना है, ठीक है। तो क्या होगा, ये दोनों सीरीज में है तो इसको सॉल्व किया, छः दूनी बारह हो गया ये प्लस ये, अब ये बारह हो जाएगा, ये आपस में क्या हो गया, पैरेलल में हो गया, तो पैरेलल में ये हो गया, तो बारह गुणे छः बटे दोनों का सम कर दो, तो बारह छः अठारह हो गया, अठारह छत्तीस अठारह, तीन तीन बचा, तीन से भाग दिया बारह में तो चार आ गया आपका, तो ऑप्शन नंबर आपका सी सही हो जाएगा। ओके गाइस, फोर आ जाएगा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, क्वेश्चन नंबर अगला करते हैं। Voltage depend resistor are usually made from, किसके द्वारा बनाया जाता है? Charcoal, silicon carbide, nichrome, graphite. तो नाइक्रोम का बनाया जाता है, तो ऑप्शन नंबर आपका सी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर अगला सॉल्व करते हैं। वेरिस्टर है इंसुलेटर, गैर रैखिक प्रतिरोधी, ऑप्शन नंबर सी कार्बन प्रतिरोधी, ऑप्शन नंबर डी शून्य ताप गुणांक के साथ प्रतिरोधी। तो ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा, नॉन लीनियर रेजिस्टेंस है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। Voltage depend resistor are use for inductive circuit to suppress charge and heat heating element as current stabilizer. तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर भी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगले सॉल्व करते हैं। Next question, specific resistance of a substance is measure. किसी पदार्थ, पदार्थ का जो विशिष्ट प्रतिरोध होता है वो किसमें मेजरमेंट किया जाता है? ओम पर मीटर, इसका ओम पर मीटर में, ओम मीटर में या मीटर पर ओम में। तो ऑप्शन नंबर आपका सी सही हो जाएगा, ओम मीटर में मेजरमेंट किया जाता है। आप निकाल सकते हैं रेजिस्टेंस का जो फार्मूला होता है आर बराबर रो एल अपान ए, पक्षांतर कर लें आप लोग तो क्या आ जाएगा, रो बराबर, ठीक है, आर ए अपान एल। तो यहाँ पर जो रेजिस्टेंस का मात्रक है ओम हो गया, एरिया का मीटर स्क्वायर बटे लंबाई का लेंथ का मीटर, तो मीटर मीटर कैंसिल, तो बच गया क्या, ओम मीटर। ओके गाइस, उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर अगला सॉल्व करते हैं। ओम का नियम लागू होता है अर्धचालक, वैक्यूम ट्यूब, कार्बन प्रतिरोध, रेजिस्टेंस, इनमें से कोई नहीं। तो जानते हैं कि जो ओम का नियम होता है अर्धचालक पर लागू नहीं होता, ठीक है, वैक्यूम ट्यूब पर लागू नहीं होता, कार्बन प्रतिरोध पर लागू नहीं होता। तो ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाएगा, ठीक है, इनमें से किसी में लागू नहीं होता। ओके गाइस, ठीक है, चलिए बस क्लास को एंड करते हैं। उम्मीद करता हूँ सभी को समझ में आ गया होगा। अगर कोई भी क्वेश्चन में अगर प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट करेंगे, हम दोबारा रिपीट कर देंगे। Okay guys.